नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel unique study 360 में। तो आज हम अपना एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं फिजिक्स। आज से हम फिजिक्स का एक लेक्चर पढ़े डिस्कस करेंगे आपके साथ, क्योंकि बायोलॉजी जो है, बायोलॉजी का अप्रॉक्सीमेट हाफ पोर्शन ख़त्म हो चुका है। तो हमने सोचा आपके साथ पैरेलल में एक फिजिक्स की सीरीज़ भी चलाई जाए, जो कि टॉपिक वाइज सीरीज सीरीज़ जो चलेगी फिजिक्स की, जिसमें आपको फिजिक्स के ए टू जेड टॉपिक पढ़ाए जाएंगे, वो भी विस्तार से। तो आज जो हम पहला टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं अपना UNIT AND DIMENSIONS, इकाई और विमाएँ। तो हमारा आज फिजिक्स का पहला लेक्चर है दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। UNIT AND DIMENSIONS जानते हैं क्या होती हैं। तो यूनिट और डायमेंशन क्या होती है सबसे पहले हम पता करते हैं, जानते हैं कि यूनिट क्या होती है। यूनिट होती है a fixed amount or number used as standard for measurement, यानी मेजरमेंट के लिए एक अमाउंट, नंबर का एक फिक्स्ड अमाउंट जो यूज़ किया जाता है उसे यूनिट कहते हैं। माप के मानक के रूप में प्रयुक्त एक निश्चित मात्रा या संख्या इकाई मात्रक कहलाती है। फिर हम जानते हैं कि डायमेंशन क्या होती है। डायमेंशन क्या होती है? The size of something including its length, width and height, यानी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई से मिलकर निर्धारित किसी वस्तु का आकार जो होता है वो डायमेंशन कहलाता है। फिर हम जानते हैं क्वांटिटीज़ क्या होती हैं। क्वांटिटीज़ क्या होती हैं? A number or amount of something, यानी कोई नंबर या किसी चीज़ का एक अमाउंट, चीज़ किसी वस्तु का परिमाण जो है, संख्या या मात्रा क्या कहलाती है? क्वांटिटी कहलाती है। फिर हम जानते हैं कि फिजिकल क्वांटिटीज़ क्या होती हैं, भौतिक राशियाँ क्या होती हैं। Physical quantities a quantity in physics that can be measured, thus thus a physical property that can be quantified. Example of physical quantities are mass, amount of substances, length, time, temperature, electric current, light intensity, force, velocity, density and many others. यानी कि इसका कहने का मतलब यह है कि ऐसी राशियां जिन्हें हम एक संख्या द्वारा दर्शा सकते हैं तथा उनको प्रत्यक्ष रूप में मापा भी जा सकता है, भौतिक राशियां कहलाती हैं। जैसे लंबाई, द्रव्यमान हुआ, ताप हुआ, चाल, बल, समय, विद्युत धारा आदि, ये सब क्या है? ये हमारी भौतिक राशियां हैं। और physical quantities are of two type है। जो फिजिकल क्वांटिटीज़ होती है, भौतिक राशियाँ होती हैं, ये दो प्रकार की होती है। एक होती है स्केलर, एक स्केलर और एक होती है वेक्टर क्वांटिटी। स्केलर क्वांटिटी यानी अदिश राशियाँ। अदिश राशियाँ कौन कौन सी होती हैं? A physical quantity that is completely describe by its magnitude, यानी एक ऐसी राशि जो सिर्फ अपने मैग्नीट्यूड के द्वारा दर्शाई जाती है वो अदिश राशि कहलाती है। फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे वॉल्यूम हुआ, density, speed, energy, mass and time, ये सब क्या है? हमारी स्केलर क्वांटिटीज़ हैं। तो वह भौतिक राशियाँ जिनमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं, उन्हें स्केलर या अदिश राशियाँ कहते हैं। अर्थात अदिश राशियाँ केवल परिमाण दर्शाती हैं, दिशा नहीं। जैसे लंबाई, दूरी, द्रव्यमान, समय, क्षेत्रफल, आयतन, कार्य, शक्ति, चाल, आवेश, दाब, ताप, विभव इत्यादि सब क्या हैं? ये सब अदिश राशियाँ हैं। फिर हम जानते हैं वेक्टर राशियाँ कौन कौन सी होती हैं। वेक्टर क्वांटिटीज़ यानी सदिश राशियाँ।
Vector quantities refer to the physical quantities. Vector quantities वे भौतिक राशियाँ होती हैं that characterized by represent of both magnitude as well as direction, जिसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है वो भौतिक राशियाँ वेक्टर राशियाँ कहलाती हैं। जैसे डिस्प्लेसमेंट हुआ, फोर्स हुआ, टार्क हुआ, मोमेंट हुआ, एक्सेलरेशन हुआ, वेलोसिटी हुआ। मतलब डिस्प्लेसमेंट हुआ, फोर्स, टॉर्क, इसमें हमारे परिणाम के साथ साथ दिशा भी होती है। वो सदिश में दिशा बताई जाएगी, वो सदिश राशियाँ होंगी, इसमें दिशा नहीं होगी वो अदिश राशियाँ होंगी। जैसे भौतिक राशि में परिणाम तथा दिशा दोनों निहित होते हैं, उन्हें सदिश राशि यानी वेक्टर क्वांटिटी कहते हैं। सदिश राशियों के उदाहरण है वेग, बल, संवेग इत्यादि। हम जानते हैं कि कौन कौन सी हमारी स्केलर क्वांटिटीज़ हैं और कौन कौन सी हमारी वेक्टर क्वांटिटीज़ हैं। तो हमारी स्केलर क्वांटिटीज़ कौन कौन सी हैं? स्केलर क्वांटिटीज़ यानी जिनमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होगा। Scalar quantity, scalar quantity in the sense जिसमें क्या होगा, इलेक्ट जो स्केलर क्वांटिटीज़ हैं उनमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होगा, और जो वेक्टर क्वांटिटीज़ हैं उनमें क्या है, उसमें डायरेक्शन होगा। तो स्केलर सबसे पहले हम स्केलर क्वांटिटीज़ देखते हैं। जैसे डिस्टेंस दूरी को मीटर में लिखेंगे, तो हमारी डिस्टेंस दूरी को मीटर में लिखेंगे, स्पीड को मीटर पर सेकंड में लिखेंगे, time, mass, temperature, pressure, temperature, pressure, kinetic energy, gravitational potential energy, work done, power, फिर हमारा क्या हुआ करंट, फिर पोटेंशियल डिफरेंस और रेजिस्टेंस। ये सब क्या है, ये हमारी जो हैं ये हमारी स्केलर क्वांटिटीज़ हैं। इसका स्केलर क्वांटिटी मतलब इनमें कोई दिशा नहीं, जैसे दूरी है, किस दिशा में दूरी, दूरी के साथ दिशा नहीं बताई, स्पीड किस दिशा में स्पीड पता नहीं, टाइम क्या बजाय बताएंगे कि पाँच पाँच बजकर तीस मिनट हुआ है दक्षिण की तरफ, ऐसा तो नहीं बोलते ना। मास कितना मास, मास पाँच किलोग्राम मास, मास बस, उसमें कोई दिशा नहीं है। Temperature thirty seven degree centigrade north या ईस्ट, नहीं, इसमें कोई दिशा नहीं है। प्रेशर इसमें भी दिशा नहीं, काइनेटिक एनर्जी कोई दिशा, तो जिसमें दिशा नहीं होती है वो क्या होती है हमारी स्केलर क्वांटिटीज़ होती है, इसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है। फिर आती है हमारी वेक्टर क्वांटिटीज। वेक्टर क्वांटिटीज़ कौन कौन सी होती हैं, इसमें मैग्नीट्यूड के साथ साथ दिशा भी होता है। जैसे डिस्प्लेसमेंट हुआ, डिस्प्लेसमेंट कहाँ से कहाँ तक, किस दिशा में डिस्प्लेसमेंट हुआ, इस इसमें क्या है मैग्नीट्यूड भी, डायरेक्शन, वेलोसिटी किस दिशा में वेलोसिटी, एक्सीलरेशन त्वरण किस दिशा में त्वरण, फोर्स किस दिशा में लगाया जा रहा है, वेट किस तरफ काम, जैसे वेट ग्रेविटी की तरफ नीचे की तरफ काम करता है उसमें दिशा होती है, मोमेंट किस तरफ लगाया जा रहा है दिशा होती है। तो ये मोमेंट जो क्वांटिटीज़ हैं ये क्या है, ये वेक्टर क्वांटिटीज़ हमारी। तो ये स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटीज़ का एक चार्ट है जिसमें हमने आपको स्केलर क्वांटिटी क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी के बारे में बताया। इसके बाद हम देखते हैं कि ये जो हमारा यह है एसआई यूनिट पद्धति, जो एसआई सिस्टम है इसको क्या कहते हैं, एसआई जो पद्धति है एसआई यूनिट, तो एसआई का फुल फॉर्म होता है सिस्टम इंटरनेशनल, यानी सिस्टम इंटरनेशनल। ये जो एसआई पद्धति है, the international system of unit SI in the metric system that is use university always standard of measurement, यानी ये जो एसआई यूनिट है या इंटरनेशनल राशियों को मापने का एक इंटरनेशनल तरीका है जो यूनिवर्सली यूज़ किया जाए, जहाँ एसआई सिस्टम जो है वो हर जगह यूज किया जाता है फॉर मेजरमेंट पर्पज़ से।
The international the international system of unit universally abbreviated S I from the French, ये कहाँ से स्टार्ट हुआ था? French Le system information de units, तो ये फ्रेंच से स्टार्ट हुआ था। It is the modern metric system of measurement, ये मीट्रिक सिस्टम मापने का एक मॉडर्न तरीका है। फिर क्या है, the the S I was established in 1960, जो ये एस आई जो है इस्टेब्लिश्ड हुआ था 1960 by the eleventh general conference on weight and measurement. तो ये क्वेश्चन दोस्तों कई बार पूछा गया है कि जो एस आई सिस्टम है ये कब स्टार्ट हुआ था, तो ये 96 में स्टार्ट हुआ था। किसके द्वारा, कहाँ स्टार्ट हुआ था? By the general conference of weight and measurement, general conference of weight measurement in the French in French in 1960 में ये स्टार्ट हुआ था। ये होता है कि भौतिक राशियों के परिणाम परिणात्मक ज्ञान को मापन कहते हैं, अर्थात भौतिकी के विभिन्न नियमों और समीकरणों को सिद्ध करने के लिए उसमें प्रयुक्त भौतिक राशियों की मापन की आवश्यकता होती है। पूर्णतया परिभाषित विभिन्न मात्रकों के समूह को एक पद्धति कहते हैं। जो पूर्णतया परिभाषित मात्रक होते हैं, जो एक उसमें समूह जब उनको मिला के समूह बनाया जाता है तो उसे एक पद्धति कहते हैं, जिसे एसआई यूनिट कहते हैं। फिर क्या है, units are of two type, unit दो टाइप की होती हैं, यानी मात्रक जो है दो प्रकार के होते हैं, एक मूल मात्रक और एक व्युत्पन्न मात्रक। मूल मात्रक कौन कौन से होते हैं? One of a set unrelated units that from the basis of system of unit, एक सिस्टम ऑफ यूनिट की बेसिस में बना हो वो क्या होता है, वो मूल मात्रक होते हैं। जिसे इनका क्या मतलब होता है, मूल मात्रक मात्रकों में वे मात्रक हैं जो अन्य मात्रकों से स्वतंत्र होते हैं, अर्थात उनमें कोई मिलावट नहीं की जा सकती, अर्थात उनको एक दूसरे से अथवा आपस में बदला नहीं जा सकता। उदाहरण के लिए लंबाई लंबाई रहेगी, समय समय रहेगा, द्रव्यमान द्रव्यमान रहेगा, लेकिन उनको आपस में बदला नहीं जा सकता, वो मूल मात्रक होते हैं, यानी फंडामेंटल यूनिट्स कहलाती हैं। फिर सेकंड आता है हमारा व्युत्पन्न मात्रक यानी डेराइव्ड यूनिट। डेराइव्ड यूनिट क्या होती है? Derived unit unit of measurement obtained by multiplication और division of the base unit of system, यानी सिस्टम की बेस यूनिट से डिवाइड करके और मल्टीप्लाई करके जो यूनिट बनती है उसे व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं। यानी वो सभी मात्रक जो मूल मात्रक की सहायता से व्यक्त किए जाते हैं व्युत्पन्न मात्रक कहलाते हैं। फिर क्या है, there is four system of unit, यानी जो पद्धति है वो चार पद्धतियाँ, मापने का जो तरीका है वो चार तरीकों से मापा जा सकता है। मात्रकों की चार प्रणालियाँ निम्नलिखित। पहला होता है सेंटीमीटर ग्राम सेकंड, जिसे हम सी जी एस पद्धति बोलते हैं, इसे फ्रेंच या मीट्रिक पद्धति भी कहते हैं। ये क्वेश्चन कई बार दोस्तों पूछा गया है कि सी जी एस पद्धति को कौन सी पद्धति कहते हैं, तो इसे फ्रेंच या मीट्रिक पद्धति भी कहते हैं। दूसरा आता है किलोग्राम सेकंड प्रणाली यानी M K S, metre kilogram second यानी एम के एस या सी जी एस पद्धति का एक बड़ा रूप है। एम के एस पद्धति जो है वो सी जी एस पद्धति का बड़ा रूप है। वो कैसे दोस्तों, देखो इसमें सेंटीमीटर है, इसमें मीटर है, इसमें ग्राम, इसमें किलोग्राम, इसमें सेकंड सेकंड, तो थोड़ी वो वो छोटा वो छोटा है और ये एक बड़ा है, यानी वहाँ सेंटीमीटर है यहाँ मीटर है, इसलिए एम के एस पद्धति जो है सेंटी सी जी एस पद्धति का एक बड़ा रूप है। उसके बाद आता है F P S system. F P S system मतलब फुट पाउंड सेकंड प्रणाली, जिसे फुट पाउंड सेकंड सिस्टम कहते हैं, इसे ब्रिटिश पद्धति भी कहते हैं। यानी सी जी एस को फ्रेंच पद्धति या, या मीट्रिक पद्धति कहते हैं, और जो फुट पाउंड सेकंड प्रणाली एपीएस, इसे ब्रिटिश पद्धति भी कहते हैं। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है कि एपीएस पद्धति को किस, क्या, कौन सी पद्धति कहते हैं, इसे ब्रिटिश पद्धति भी कहते हैं। फिर आता है हमारा अंतर्राष्ट्रीय मानक एसआई। इस पद्धति में सात मूल मात्रक यानी फंडामेंटल यूनिट और दो संपूरक मात्रक यानी सप्लीमेंट्री यूनिट होते हैं। तो हम देखते हैं कि जो भारत में मीट्रिक प्रणाली है, हमारे भारत में जो मीट्रिक प्रणाली चल रही है, भारत में मीट्रिक प्रणाली एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन से लागू हुई। यानी भारत में जो एसआई यूनिट की प्रणाली है, मीट्रिक प्रणाली, वो एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन से लागू हुई। मूल मात्रक को अब हम जानते हैं कि मूल मात्रक कौन कौन से होते हैं। मूल मात्रकों की संख्या एसआई पद्धति में सात होती है और दो संपूरक मात्रक यानी सप्लीमेंट्री यूनिट होते हैं। तो मूल मात्रक कौन कौन से हम जानते हैं। मूल मात्रक, मूल भौतिक राशियाँ कौन कौन सी होती हैं, जैसे लंबाई हुआ, जिसे इसका मात्रक क्या है मीटर, संकेत क्या है स्मॉल एम। फिर है द्रव्यमान, इसको किलोग्राम में, इसमें केजी में लिखते हैं। उसके बाद हमारा आता है सेकंड, समय आता है, समय को सेकंड लिखते हैं, इसको कैपिटल एस से डिनोट करते हैं। फिर टेम्परेचर यानी ताप, केल्विन में के से डिनोट करते हैं। विद्युत धारा एम्पियर में ए से डिनोट करते हैं। उसके बाद आता है ज्योति तीव्रता, ज्योति तीव्रता को कैंडेला में लिखते हैं, इसे सी डी से डिनोट करते हैं। फिर आता है पदार्थ का परिमाण यानी इसे मोल में लिखेंगे और एम ओ एल इसका जो है वो सिंबल होता है। तो ये हमारी भौतिक राशियाँ हैं, जो कौन सी भौतिक राशि, जो फंडामेंटल यूनिट्स हैं। उसके बाद हमारा आता है संपूरक मात्रक। संपूरक मात्रक यानी सप्लीमेंट्री यूनिट कौन कौन सी होती हैं, तो सप्लीमेंट्री यूनिट जो है समतल कोण और घन कोण यानी कोण और ठोस कोण, यानी कोण को रेडियन में लिखते हैं, इसको आर ए डी में रेडियन संकेत देते हैं। और ये जो ठोस कोण होता है यानी घन कोण जिसे कहते हैं, इसका स्टेरेडियन होता है और इसका मात्रक जो है वो इसे एस आर से डिनोट करते हैं। फिर एक आता है व्युत्पन्न मात्रक यानी डेराइव्ड यूनिट कौन कौन से होते हैं, जो मूल मात्रकों की सहायता से व्यक्त किए जाते हैं उन्हें व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं। जो मात्रक जो यूनिट्स हमारी जो मूल यूनिट्स हैं उनसे जो डेराइव्ड करके बनाए जाते हैं उन्हें व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं। जैसे मेरा प्रकाश वर्ष है, प्रकाश वर्ष खगोलीय दूरी का मात्रक है। प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी को प्रकाश वर्ष कहा जाता है। इसका मतलब यह प्रकाश वर्ष का एक दूरी का मात्रक है, यह प्रकाश वर्ष की एक दूरी का मात्रक। और एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है, नाइन पॉइंट फोर सिक्स गुणे टेन की पावर, ये जो है टेन की पावर फिफ्टीन होगा। एक प्रकाश वर्ष बराबर नाइन पॉइंट फोर सिक्स गुणे टेन की पावर फिफ्टीन मीटर होता है। फिर हम देखते हैं कि एसआई मात्रक और उनके संकेत निम्नलिखित, मतलब कुछ एसआई मात्रक और उनके संकेत क्या क्या होते हैं। कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किसका कौन सा संकेत होता है। तो इधर हम भौतिक राशि लिखेंगे, इधर उसका एसआई मात्रक, इधर संकेत। भौतिक राशि लंबाई मीटर में एम लिखते हैं, द्रव्यमान किलोग्राम केजी, समय सेकंड में लिखते हैं, एस ई सी से दर्शाते हैं इसको। उसके बाद हम आता है कार्य एवं ऊर्जा जूल में लिखते हैं, जे से दर्शाते हैं, चाल मीटर पर सेकंड होता है, मीटर पर सेकंड इनवर्स से लिखते हैं। उसके बाद आता है कोणीय वेग, कोणीय वेग को कैसे लेते हैं? रेडियन पर सेकेंड। कोणीय वेग का क्या कहते हैं? Radian per second, R A D S inverse. फिर आता है आवेग, आवेग का होता है न्यूटन इंटू सेकेंड। फिर आता है बल, बल का होता है न्यूटन, इसे एन से प्रदर्शित करते हैं। दाब पास्कल में इसे पी ए से प्रदर्शित करते हैं। उसके बाद आता है शक्ति, शक्ति को वाट में लिखते हैं कैपिटल डब्ल्यू से। विद्युत धारा एम्पियर ए से, विद्युत आवेश कूलाम सी से। उसके बाद आता है विद्युत प्रतिरोध, विद्युत प्रतिरोध को ओम, उसका ये सिंबल होता है ओम का। विद्युत धारिता फैरेड में लिखते हैं एफ से, विभवांतर को वोल्ट में वी से लिखते हैं। उसके बाद आती है हमारी विशिष्ट ऊष्मा, विशिष्ट ऊष्मा जूल प्रति किलोग्राम प्रति केल्विन, जूल पर केजी केल्विन। ये ये दो हैं दोस्तों, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि जो विशिष्ट ऊष्मा है उसका मात्रक क्या है, तो विशिष्ट ऊष्मा जूल प्रति kilogram kelvin, joule KG inverse और किलोग्राम इनवर्स। फिर कहते हैं ज्योति तीव्रता को कैंडिला सी डी से लिखते हैं, कोण रेडियन, ठोस कोण स्टेरेडियन एस आर से लिखते हैं। फिर ऊष्मागतिक ताप यानी केल्विन के से लिखते हैं, क्षेत्रफल वर्ग मीटर यानी मीटर स्क्वायर से लिखते हैं। उसके बाद आता है आयतन, घन मीटर मीटर क्यूब में होता है, आवृत्ति हर्ट्ज एच जेड, पृष्ठ तनाव newton per metre, newton per metre inverse, ज्योति फ्लक्स ल्यूमेन एलियम, फिर चुंबकीय फ्लक्स वेबर डब्ल्यू बी। फिर आता है तरंग दैर्ध्य एंगस्ट्राम यानी लेमडा। फिर आता है प्रदीप्ति घनत्व यानी लक्स, इसको आई एक्स से लिखते हैं। तो ये थे हमारे कुछ मात्रक जिनको कैसे डिनोट किया जाता है। ये कोई भी क्वेश्चन पूछा इसका मतलब भौतिक राशि, उसका मात्रक एसआई मात्रक क्या है। कभी कभी पूछ लेता है कि विशिष्ट ऊष्मा का एसआई मात्रक क्या है, तो जूल पर केजी केल्विन होता है। कभी कभी पूछ लिया जाता है कि ज्योति तीव्रता का, तो कैंडिला होता है। ये क्वेश्चन एग्जाम में एक एक नंबर के क्वेश्चन कभी कभी आ जाते हैं। फिर वही अतिरिक्त एसआई मात्रक चार्ट में कुछ और मात्रक हम आपके साथ डिस्कस, जैसे एक सौर मास यानी एक सोलर मंथ में क्या होता है, तीस दिन या इकतीस दिन होते हैं। एक लीप वर्ष में तीन सौ छाछठ दिन होते हैं। एक हेक्टेयर जो भूमि को नापने का एक वो है, तो एक हेक्टेयर बराबर टू पॉइंट पाँच एकड़ होता है। एक लीटर बराबर zero point two four six two gallon. ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा गया, मोस्टली रेलवे ने इसको दो तीन बार पूछा है कि एक लीटर बराबर कितने गैलन होता है, तो एक लीटर बराबर जो होता है वो zero point two four six two gallon होता है। एक लीटर बराबर zero point two four six two gallon होता है और एक गैलन बराबर three point seven eight five litre, एक गैलन बराबर three point seven eight five litre होता है। तो यह था दोस्तों हमारा फिजिक्स का आज का लेक्चर। इसमें हमने आपके साथ पहला टॉपिक जो है फिजिक्स का यूनिट डिस्कस किया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।